दोस्तों, salasar techno engineering की बात करें तो स्टॉक के अंदर आज लग गया अपर सर्किट। अब आप देख सकते हो कि स्टॉक फिर से दौड़ने को तैयार हो चुका है। अब यहाँ पे April के शेयर होल्डिंग पैटर्न हमारे सामने आ चुकी है, किस किसने यहाँ पे निवेश किया हुआ है और किसने अपनी होल्डिंग बेची है, वो सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिल जाएगी। सबसे जो बड़ी बात है कि salasar techno engineering बहुत सारे अलग-अलग सेक्टर में मजबूती के साथ आगे बढ़ रही है, चाहे रेलवे सेक्टर हो या फिर बड़े-बड़े ब्रिज हो, पावर सेक्टर हो, ग्रीन एनर्जी सेक्टर हो, सबके लिए स्ट्रक्चर बना के देती है और बहुत ही शानदार इसका बिजनेस है। बड़ी-बड़ी कंपनियों के साथ में बिजनेस टाइप किए हुए, आरवीएनएल जैसे इनको एक बड़े पार्टनर मिले हुए जिनके माध्यम से बहुत सारे प्रोजेक्ट कंपनी कर रही है। तो क्या ऐसे में इस छोटे से स्टॉक में दाव लगाना चाहिए? क्या ये आने वाले समय में एक बड़ा मल्टीबैगर बन सकता है? जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस पी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले आज के कारोबार की बात कर ले तो स्टॉक की शुरुआत हुई पॉजिटिव 20.80 पर। कल की क्लोजिंग 19.95 के आसपास थी। इंट्राडे में 20.50 का लो भी बना। अच्छी बात है कि बिल्कुल गिरावट नहीं हुई है और 20.90 पर डायरेक्ट फिर लग गया अपर सर्किट। तो इसमें ट्रेडिंग हुई है, काफ़ी अच्छा वॉल्यूम अप पिछले कई दिनों बाद ज़बरदस्त वॉल्यूम भी हुआ है और लोगों ने यहाँ पे जम के खरीदारी भी की है और इसी खरीदारी के दम पे यहाँ पे लगा है अपर सर्किट। तो इंट्राडे का लो 20.50 का, लेकिन हाई 20.90 का है। 52 वीक का लो इसका 8.28 का है और हाई 33.95 का। तो 52 वीक के हिसाब से देखें तो इसने ज़बरदस्त रिटर्न दिया लोगों को। आप देख सकते हो कि काफ़ी कम समय में जो रिटर्न है वो काफ़ी बेहतर रहा, यानी 3 गुना से ज़्यादा रिटर्न दिया और अभी ऊपर के लेवल से काफ़ी ज़्यादा इसमें करेक्शन भी आ चुका है। वैसे ये 33.95 इसका ऑल टाइम हाई था और ऑल टाइम लो रेंज इसकी 1.41 की थी। अब यहाँ पे April महीने का शेयर होल्डिंग पैटर्न आ चुका है। यहाँ पे प्रमोटर की होल्डिंग ट्रिम हुई है, प्रमोटर ने अपने कुछ शेयर बेचे हैं। तो देख सकते हो कि मार्च में जो होल्डिंग थी 63.10%, जो April में 58.80% हो चुकी है। तो यहाँ पे प्रमोटर की होल्डिंग आपको ट्रिम होती हुई दिखाई देगी। वैसे यहाँ पे अगर हम बात कर ले एफआईआई की, तो दिसंबर 2023 में उनकी 8.9% की ज़बरदस्त होल्डिंग थी। मार्च में एफआई ने पूरा अपना होल्डिंग बेच के प्रॉफिट बुक कर लिया था, मात्र 3% की होल्डिंग रह गई थी। लेकिन April में ये होल्डिंग फिर से बढ़ के 6.3% हो गई है, यानी एफआई ने अपना इन्वेस्टमेंट डबल कर दिया। जबकि एफआई बाजार से देख लो कि April महीने में पूरे ज़बरदस्त तरीके से अपने निवेश बेच के निकल रहे, और अगर उनका निवेश यहाँ पे डबल हुआ है तो ये बहुत बड़ा शुभ संकेत है स्टॉक के लिए। यहाँ पे जनरल पब्लिक की बात करें तो उनकी 28.10% की होल्डिंग थी दिसंबर में, मार्च में बढ़ के 33.90% हुई और फिलहाल 35% तक पहुंच गई है। तो जनरल पब्लिक की होल्डिंग यहाँ पे बढ़ी है। अब यहाँ पे प्रमोटर ग्रुप से देखें तो होल्डिंग अलग अलग है, जिसमें आप देख सकते हो कि इंडिविजुअल हिंदू, जो हिंदू इंडिविजुअल फैमिली की बात करें अनयूनाइटेड, तो वो 21.12% की होल्डिंग है।
सुभाष अग्रवाल की 7.56 परसेंट की स्टेक है। आलोक कुमार 5.28 परसेंट की यहाँ पे स्टेक देखने को मिलेगी। इसके अलावा शशांक अग्रवाल की बात करें, उनकी 4.19 परसेंट की होल्डिंग है। तृप्ति गुप्ता जिनकी 2.36 परसेंट की आपको होल्डिंग देखने को मिलेगी। इसके अलावा ज्ञानेंद्र कुमार अग्रवाल जिनकी 1.73 परसेंट की होल्डिंग है। ये सभी प्रमोटर ग्रुप से ही है। इसके अलावा एनी अदर स्पेसिफाई में 37.64 परसेंट की होल्डिंग है, जिसमें आप देखें तो H I L L view ये इंफ्रा बिल्ड लिमिटेड की 16.96 परसेंट की बड़ी होल्डिंग है। ये काफ़ी बड़ा निवेश है, आप देख ही सकते हो। इसके अलावा शिखर फैबटेक प्राइवेट लिमिटेड की भी 5.81 परसेंट की बड़ी होल्डिंग है। तो ये बड़े इन्वेस्टर जिन्होंने यहाँ पे निवेश किया हुआ है। इसके अलावा अंशु अग्रवाल जिसकी 3.41 परसेंट की होल्डिंग है, कमलेश गुप्ता जिनकी 2.95 परसेंट की होल्डिंग है। इसके अलावा बीएससी इंजीनियरिंग की होल्डिंग यहाँ पे 2.75 परसेंट है। इसके अलावा मोर इंजीनियरिंग प्राइवेट लिमिटेड की भी 2.75 परसेंट की होल्डिंग है। शिखर गुप्ता 1.6 परसेंट की होल्डिंग उनकी भी है। इसके अलावा मिथिलेश अग्रवाल की भी 1.20 परसेंट की होल्डिंग है और आलोक कुमार एच की 0.12 परसेंट की होल्डिंग है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि बड़े इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर की होल्डिंग देखें तो फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर की होल्डिंग 5.07 परसेंट है और इनकी संख्या 15 के आसपास है। इसके अलावा नॉर्थ स्टार अपॉर्चुनिटी फंड की 3.03 परसेंट की होल्डिंग है। यह एक बड़ा फंड हाउस है जिन्होंने काफ़ी बड़ा निवेश किया हुआ है। और दूसरी तरफ फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर कैटेगरी, दूसरी जो कैटेगरी है कैटेगरी टू, उसमें 1.20 परसेंट की होल्डिंग है और उनकी संख्या पाँच है। तो इस तरह से देख सकते हो कि ये जो फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर की होल्डिंग है छः परसेंट से भी ज़्यादा हो चुकी है। और जो एफ आई के बाद जो बड़ा निवेश है तो वो देख सकते हो कि नॉर्थ स्टार अपॉर्चुनिटी फंड का जिन्होंने बहुत भारी निवेश किया हुआ है। अब ऐसे इंडिविजुअल इन्वेस्टर जिनकी होल्डिंग यहाँ पे देख सकते हो कि टू लाख से ज़्यादा है तो देख सकते हो कि वो four point six three percent की होल्डिंग है। और ऐसे इंडिविजुअल इन्वेस्टर जिनकी होल्डिंग दो लाख से कम है तो वो twenty two point one two percent की होल्डिंग है। इसके अलावा एनी अदर स्पेसिफाई में देखें तो one point zero five percent की होल्डिंग है, एच यू एफ की पॉइंट एट जीरो परसेंट की होल्डिंग है, क्लियरिंग मेंबर की होल्डिंग पॉइंट वन टू है और एल I P की होल्डिंग पॉइंट वन टू है। तो ये अलग अलग होल्डिंग आप देख सकते हो। इसके अलावा बॉडीज कॉर्पोरेट की होल्डिंग सिक्स पॉइंट फाइव एट है और बी एल बी लिमिटेड की one point six seven percent की होल्डिंग है और एन आर आई की होल्डिंग यहाँ पे पॉइंट फाइव सेवन परसेंट के आसपास है। तो ये देख ही सकते हो कि होल्डिंग में बदलाव हुआ है और यहाँ पे सबसे जो बड़ा लबो लुआब ये है कि एफ आई ने अपना इन्वेस्टमेंट डबल कर दिया है, यानी स्टॉक पे बहुत ज़्यादा भरोसा है इस समय एफ आई को। salasar techno की बात करें, इसने ऑलरेडी पहले लोगों को मल्टीबैगर रिटर्न दे दिया है, फोर वन के रेशियो में बोनस भी दिया और वन टेन के रेशियो में स्प्लिट भी करके दिया, यानी ये स्मॉल कैप ने लोगों को ऑलरेडी पहले बहुत ज़बरदस्त रिटर्न दिया है।
अब यहाँ पे देखो कि 9 तारीख से लेकर 13 तारीख के बीच में करीब 5% की गिरावट देखने को मिली, यानी स्टॉक लगातार गिरा था, लेकिन अब उसमें एक अच्छी रिकवरी देखने को मिली और स्टॉक फिर से यहाँ से तेज़ी से आगे बढ़ने को और तैयार हो चुका है। और इसके पीछे सबसे बड़ी वजह है इसकी हेल्दी ऑर्डर बुक। बहुत सारे इनके पास ऑर्डर है, लगातार कंपनी बहुत सारे प्रोजेक्ट कर रही है और ऐसे में आने वाले समय स्टॉक कमाल कर सकता है। अभी देखो रिसेंटली इन्होंने ईएमसी कंपनी का अधिग्रहण किया है 168 करोड़ का खर्च करके, यानी इलेक्ट्रिक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी का अधिग्रहण किया। अब ये इलेक्ट्रिक मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस में भी कंपनी आगे बढ़ेगी, यानी स्ट्रक्चर के बिजनेस से कंपनी अब दूसरे मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस में भी कारोबार आगे बढ़ाने जा रही है और ये सबसे बड़ी बात है। इससे आप समझ सकते हो कि इसका बिजनेस आने वाले समय बहुत ज़्यादा ग्रो कर सकता है। इससे पहले देखें तो 7 मई को जो मैनेजमेंट की तरफ से बड़ा बयान निकल कर आया था, कंपनी आने वाले समय में नए चैप्टर की शुरुआत करने जा रही है, यानी कंपनी अब आने वाले समय अपने बिजनेस को और फैलाना चाहती है, कुछ नए और सेक्टर में एंट्री करना चाहती है। यहाँ पे सस्टेनेबल सक्सेस की तरफ आगे बढ़ रही है कंपनी और इस सेक्टर में जो पोटेंशियल संभावना है उसका इसके आगे बढ़ने के लिए इन्होंने तैयारी कर ली है, कमर कस ली है और कुछ अधिग्रहण होते हुए आने वाले समय में देखने को मिल सकते हैं। और आप देख सकते हो इससे पहले 1 फरवरी 2024 को कंपनी ने फोर वन के इसमें बोनस देकर लोगों को मालामाल कर दिया था। इसके अलावा देखें तो कंपनी ने जून 2022 में वन टेन के रेशो में स्टॉक को स्प्लिट भी कर दिया था। तो ये स्टॉक लगातार अच्छा रिटर्न दे रही है, लोगों को शानदार तरीके से रिटर्न देता ही जा रहा है। और अब देखें तो इसकी जो शुरुआत 2006 में तब से बेहतर प्रदर्शन कर रहा है स्टॉक लगातार। सबसे बड़ी बात है कंपनी ग्रीन एनर्जी सेक्टर के लिए सोलर पावर प्लांट के लिए भी बहुत सारे प्रोडक्ट बना के दे रही है और ये इनके लिए आने वाला समय जो है काफ़ी पॉजिटिव रहने वाला है। इनके 25 से ज़्यादा कंट्रीज में इनके क्लाइंट है और काफ़ी अच्छा बिजनेस है। 600 प्लस इनके पास क्लाइंट है, रेलवे से वो लेकर वो पावर सेक्टर ट्रांसमिशन के लिए, वो टेलीकॉम टावर के लिए, सबको काम करके कंपनी दे रही है और वाकई में स्टॉक आने वाले इसमें बेहतर रिटर्न देने को तैयार है। यहाँ पे स्टॉक फिलहाल five day, twenty day, hundred day और टू हंड्रेड मूविंग एवरेज से ऊपर ट्रेड कर रहा है, लेकिन 50 डे के मूविंग एवरेज से नीचे फिलहाल दिखाई देगा। अब यहाँ पे अगर हम इसके फंडामेंटल देखें तो काफ़ी अच्छे हैं। इसका R O C twelve point five four है और इसका पी रेशियो देखें तो sixty six point five seven है, P B ratio seven point nine है, industries P ratio twenty point eight four के आसपास है, डेट टू इक्विटी रेशियो इसका पॉइंट एट थ्री का है, इसका R O E ten point seven one है और इसका E P S point three का है। डिविडेंड यील्ड में देखें तो पॉइंट जीरो नाइन के आसपास है, इसकी बुक वैल्यू 2.53 की है और फेस वैल्यू 1 है। तो देख सकते हो कि पेनी स्टॉक होने के बावजूद भी अच्छे फंडामेंटल दिख रहे हैं और आने वाले समय ये एक ज़बरदस्त रिटर्न दे सकता है। ऐसे में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए अच्छा मौका है कि salasar techno में निवेश कर ले, यह आने वाले समय ज़बरदस्त रिटर्न दे सकता है। अब क्वार्टर फोर आने वाला है, क्वार्टर फोर बेहतर रहने की पूरी उम्मीद है और उसके बाद में एक ज़बरदस्त तेज़ी शुरू हो सकती है। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर्स बड़े ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.